नमस्कार दोस्तों, हम सीख रहे हैं 2D animation और 2D animation में आपको बता रहे थे Animate CC के बारे में। तो हमने अभी जो है टूल्स के बारे में देख रहे हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं और आज की इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा Pen Tool का कैसे यूज किया जाता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं Pen Tool दिया हुआ है और इस Pen Tool पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे और भी ऑप्शन है। इस सभी ऑप्शन का कैसे यूज करते हैं आज की इस वीडियो में हम आपको डिटेल से बताने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं। तो Pen Tool जो होता है Animate CC का बहुत ही इम्पोर्टेंट टूल होता है, क्योंकि इस Pen Tool की मदद से ही आप कोई भी कैरेक्टर को क्रिएट कर सकते हैं, चाहे वो बैकग्राउंड हो, कैरेक्टर हो या कोई भी चीज़ का शेप हो। आप बहुत ही ईजिली जो है Pen Tool की मदद से उसको हम क्रिएट कर सकते हैं, कोई भी शेप हो। और इसको हम जो है एनिमेशन भी कर सकते हैं Pen Tool की मदद से। लेकिन हम बेसिकली Pen Tool का जो यूज होता है वो हम किसी चीज़ को ड्रॉ करने के लिए करते हैं। चलिए देखते हैं इसका जो है कैसे यूज किया जाता है Pen Tool का।
अगर आप भी चाहते हैं इस टाइप का कार्टून बनाना तो आप मेरे यूडमी पे जो है चार कोर्स अपलोड किया हूँ, उसको आप इनरोल कर सकते हैं, जिसमें कि आप देख सकते हैं Animate CC का है। Animate CC में जो है विजुअल इफेक्ट कैसे क्रिएट करते हैं, उसके बाद देखते हैं तो कार्टून एनिमेटेड फोर का है। उसके बाद जो है इलस्ट्रेटर है, जिसमें कि आप कोई भी बैकग्राउंड या कार्टून को क्रिएट कर सकते हैं। और इस चारों का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहाँ पे कि कूपन कोड भी दिया हुआ है, उसको आप अप्लाई कर सकते हैं।
तो Pen Tool का शॉर्टकट कमांड पी होता है। अगर पी प्रेस करते हैं कीबोर्ड से तो Pen Tool सेलेक्ट हो जाता है। आप देखिए सेलेक्ट हो गया है। तो यहाँ पे देखिए Pen Tool के अंदर अगर जाते हैं तो यहाँ पे चार टूल बेसिकली दिया हुआ है। हम चारों टूल को पहले समझते हैं क्या क्या काम होता है। तो देखिए सबसे ऊपर है Pen Tool. Pen Tool जो है नॉर्मल जो पेन हम सेलेक्ट करते हैं उस टाइप से वर्क करता है। और इसके अंदर देखिए प्लस का सिंबल बना हुआ, मतलब एंकर पॉइंट को ऐड करना हो। और यहाँ पे देखिए माइनस का सीन है, एंकर पॉइंट को डिलीट करना हो। और यहाँ पे है कंट्रोल एंकर पॉइंट। तो बेसिकली क्या होता है, एंकर पॉइंट होता क्या है? एंकर पॉइंट बेसिकली क्या होता है, जैसे मान लीजिए हम हम जैसे कोई भी शेप बनाते हैं, जैसे मान लीजिए ये शेप बनाए, इसमें हम जो है कलर फिल कर देते हैं यहाँ से, और इसको मैं वाइट कर देता हूँ, इस टाइप से कलर फिल हो गया। इस पर सेलेक्ट करते हैं और जो एंकर पॉइंट होता है, जैसे ये सेलेक्ट किए, देखिए ये जो एंकर पॉइंट हुआ, ए प्रेस करते हैं और यहाँ पे देखिए हम इस पॉइंट जो है, देखिए यहाँ पे चार एंकर पॉइंट है, एक यहाँ पे है, एक यहाँ पे है, एक यहाँ पे है, एक यहाँ पे है। जो ये पॉइंटर है जहाँ से कोई भी जो है नया लाइन शुरू होता है, बेसिकली उसको बोल सकते हैं कि यहाँ से दूसरा पॉइंट बन जाता है, इसी को एंकर पॉइंट बोलते हैं। तो जैसे मान लीजिए हम Pen Tool लेते हैं, पी प्रेस करते हैं और पी प्रेस करके हम कोई भी शेप बनाते हैं। मान लीजिए यहाँ पे क्लिक करते हैं हम इसका जो है यहाँ पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे क्लिक किए, जहाँ पे भी क्लिक करते हैं और इस टाइप से हम मिला दिए। अब देखिए इसके अंदर जो एंकर पॉइंट हुआ, ए हुआ, दो तीन चार पाँच छः, छः एंकर पॉइंट इसमें है। तो बेसिकली इसी एंकर पॉइंट को हम जो है इसके द्वारा और भी एंकर पॉइंट बनाना है तो इसको क्लिक कर सकते हैं और इस एंकर पॉइंट को डिलीट करना है तो आप माइनस वाला को कर सकते हैं और इस एंकर पॉइंट को अगर कन्वर्ट करना है तो इस शॉर्टकट कमांड को यूज कर सकते हैं। अब बेसिकली होता क्या है, हम बार-बार यहाँ पे ना जाके इसको हम शॉर्टकट कमांड के थ्रू यूज कर सकते हैं और इसका शॉर्टकट कमांड बिल्कुल सिंपल है। जैसे मान लीजिए क्या होता है, हमने इसको क्रिएट किए, हम इसको क्या करते हैं अभी कुछ और क्रिएट कर लेते हैं। मान लीजिए इसको डिलीट करते हैं, पी प्रेस करते हैं और देखिए कोई भी शेप बना दीजिए। जैसे मान लीजिए यहाँ से मैं इस टाइप से और इसको मैं यहाँ पे कोई भी शेप हम जो है क्रिएट कर लेते हैं सिंपल सा, जिसमें कि बहुत सारा एंकर पॉइंट हो। ए प्रेस करते हैं, इसको मैं थोड़ा सा मॉडिफाई कर देता हूँ। मान लीजिए हमने एक ये शेप क्रिएट किया है, इस शेप को हम क्या करेंगे, हम इसमें कलर फिल करना चाहते हैं। तो दोस्तों एक चीज़ का ध्यान रखना, जब हम Pen Tool का यूज करते हैं तो यहाँ पे चारों तरफ से ये बंद होना चाहिए। अगर मान लीजिए थोड़ा सा ये पीछे रह जाएगा तो इसमें कलर फिल नहीं कर सकते। इसके लिए यहाँ से हम पेंट बकेट लेंगे और इस पर कोई भी कलर हम लेते हैं यहाँ से और क्लिक कर देंगे तो ये देखिए फिल हो जाता है। तो हम क्या करेंगे, इसके अंदर हम एंकर पॉइंट को डिलीट करेंगे और ऐड करेंगे। तो हम पी प्रेस करते हैं, पी प्रेस करने के बाद जो है यहाँ पे अगर क्लिक करते हैं तो प्लस का सिंबल बन जाता है। देखिए इसको आप एंकर पॉइंट ऐड कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे ऐड हो गया, ये शेप हमने क्रिएट कर लिया। अब बात क्या होता है कि जब हम थोड़ा सा इसके मॉडिफिकेशन देखते हैं, अगर आप यहाँ से मॉडिफाई करते हैं, जैसे मान लीजिए ए प्रेस करते हैं, इसको जो मॉडिफाई करना, देखिए जब ये नीचे करते हैं तो ये भी ऊपर नीचे हो रहा है ऑटोमेटिक, लेकिन हम चाहते हैं सिर्फ इसको एडिट करना। तो इसके लिए क्या करना होता है, हम जो है ऑल्ट प्रेस करके इसको आप सिंपल एक मॉडिफाई कर सकते हैं। अब देखिए ये इंडिपेंडेंट होना शुरू हो गया। इसी टाइप से अगर हम इसको करते हैं, देखिए दोनों तरफ ये ऊपर नीचे हो रहा है, तो हमको क्या करना है, ऑल्ट प्रेस करके इसको कर देना है और फिर ये जो है अब इंडिपेंडेंट मूव करेगा। अभी देखिए इस तरफ से देखिए ये इंडिपेंडेंट मूव होगा। इसी टाइप से इस हर जो पॉइंटर है आपको ऑल्ट प्रेस करके एक बार आपको मूवमेंट कराना होगा, फिर आप ये इंडिपेंडेंट हो सकता है इस टाइप से।
ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं एंकर पॉइंट ऐड करने की, कि ऐड कैसे करते हैं, डिलीट कैसे करते हैं। तो हमें यहाँ जाने की ज़रूरत नहीं पड़ता है। तो हम इसके लिए क्या करते हैं, यहाँ पे अगर मान लीजिए इसको क्लिक करते हैं, यहाँ पे जो है पी प्रेस करते हैं, अभी देखिए इस पे ले जाते हैं, देखिए आपका पॉइंटर जो है प्लस में कन्वर्ट हो जाता है। तो इस पर क्लिक करते हैं तो ये पॉइंटर ऐड हो गया, आप देख सकते हैं ऐड हो गया। और यहाँ पे जो है इसको आप चाहें तो ऑल्ट प्रेस करके इसको यहाँ पे ए प्रेस करके इसको मॉडिफाई कर सकते हैं कुछ इस टाइप से। देखिए इस टाइप से मॉडिफाई कर सकते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं इसमें एंकर पॉइंट डिलीट करने का। हम पी प्रेस करते हैं, अब ये हो गया। अब हमको पॉइंट को डिलीट करना, मैं जैसे इसको डिलीट करना है, अगर इस पे ले जाते हैं, एक बार क्लिक करते हैं और दूसरा बार देखिए ये माइनस पॉइंट आ जाता है, देखिए माइनस करिएगा तो ये डिलीट हो गया। इसी टाइप से इस पर माइनस करिएगा डिलीट हो जाता है। तो ये जो है यहाँ पे प्लस करने पे प्लस हो जाएगा, आप जहाँ पे भी प्लस लगाना चाहते हैं प्लस हो जाता है देखिए, और माइनस करने पे माइनस हो जाता है। तो इसी टाइप से अगर यहाँ से जाके करते हैं तो भी ये प्लस होता है और यहाँ से जाके करते हैं तो भी ये माइनस होगा। उसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पे जो तीसरा टूल है उसके बारे में। तो बेसिकली क्या होता है, इसको कंट्रोल करने का काम होता है। जैसे मान लीजिए हम ऑल्ट प्रेस करके ये ऑटोमेटिक टूल जो है एक्टिवेट हो जाता है। जैसे यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको जाते हैं अंदर और शिफ्ट सी प्रेस करते हैं, इसका शॉर्टकट कमांड भी दिया हुआ शिफ्ट सी, इस पर क्लिक करते हैं तो ये देखिए यहाँ से रिमूव हो जाएगा। और इसको आप चाहते हैं तो कुछ इस टाइप से एडिट कर सकते हैं, जहाँ से भी एडिट करना चाहते हैं इस पर क्लिक करते हैं, देखिए हट जाएगा। कंट्रोल करने का काम बेसिकली इसका काम होता है। तो इस टाइप से जो है Pen Tool का यूज किया जाता है। हम Pen Tool जब कोई भी कैरेक्टर को हम क्रिएट करेंगे तो वहाँ पे इसको और भी डिटेल से समझेंगे कि कैसे इस Pen Tool को हम अच्छे से यूज कर सकते हैं। तो ये था दोस्तों Pen Tool का कैसे यूज किया जाता है। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए थैंक यू।